नमस्कार बच्चों। कक्षा दसवीं के राजनीतिक शास्त्र के चौथे अध्याय, जाति, धर्म और लैंगिक के दूसरे सत्र में आप सबका स्वागत है। बच्चों, पिछले सत्र की क्लास में लैंगिक मसलों के संबंध में निजी और सार्वजनिक विभाजन को हमने समझने की कोशिश की थी और महिलाओं को राजनीतिक प्रतिनिधित्व की बात भी की थी। और आज हम चर्चा करेंगे धर्म, सांप्रदायिकता और राजनीति की। बच्चों, हम एक लोकतांत्रिक देश में रहते हैं, जहाँ बहुत सारी धार्मिक विभिन्नताएँ हैं और भारत एक धर्म निरपेक्ष देश है। आज जब हम विभिन्न धर्मों को मानने वाले भारत देश की बात कर रहे हैं तो हमें कुछ बातें गांधी जी की याद आ रही हैं। गांधी जी कहा करते थे कि धर्म को कभी भी राजनीति से अलग नहीं किया जा सकता। धर्म से उनका मतलब कोई हिंदू इस्लाम धर्म से नहीं, बल्कि नैतिक मूल्यों से जुड़े धर्मों की बातों से था। देश के मानवाधिकार समूह की बात अगर सुने तो अल्पसंख्यकों की रक्षा के लिए विशेष कदम उठाए जाने चाहिए। और इसके साथ अगर महिला आंदोलन की बात सुनी जाए तो उनके अनुसार पारिवारिक कानून महिलाओं से भेदभाव करते हैं। आप सोच रहे हैं कि यह बातें मैं आपको क्यों बता रही हूँ? यह सभी मामले धर्म और राजनीति से जुड़े हैं। लोगों को एक धार्मिक समुदाय के तौर पर अपनी जरूरतों और मांगों को राजनीति में उठाने का अधिकार है। शासन सभी धर्मों के लिए समान बर्ताव करता है। पर समस्या तब शुरू होती है जब धर्म को राष्ट्र का आधार मान लिया जाता है। समस्या तब और बढ़ जाती है जब राजनीति में धर्म की अभिव्यक्ति एक समुदाय की विशिष्टता के दावे और दूसरे धर्म को मानने वाले लोगों के खिलाफ मोर्चा खोलने की होती है। ऐसा तब होता है जब धर्म के विचारों को दूसरे धर्म से श्रेष्ठ माना जाने लगता है और कोई एक धार्मिक समूह अपनी मांगों को दूसरे समूह के विरोध में खड़ा करने लगता है। और अगर राज्य भी किसी एक धर्म के पक्ष में बात करता है तो समस्या और भी बढ़ जाती है। राजनीति से धर्म को इस तरह जोड़ना ही सांप्रदायिकता है।
एक खास धर्म में आस्था रखने वाले लोग एक समुदाय के होते हैं। उनका मौलिक हित भी एक जैसा होता है और उनके आपस में मतभेद अहमियत नहीं रखते। पर अगर यही बात दूसरे सामाजिक समुदायों के लिए हो तो धर्म के लोगों का भाव अलग हो जाता है और कई बार उनमें टकराव भी हो जाता है। हर व्यक्ति एक अहम भूमिका निभाता है। उसकी हैसियत और पहचान अलग-अलग होती है। हर समुदाय में अलग-अलग तरह के लोग रहते हैं और सबको अपने विचार कहने का अधिकार है। पर कई बार यह राजनीति में अनेक रूप धारण कर लेती है। जैसे संप्रदाय की सबसे आम अभिव्यक्ति दैनिक जीवन में हमको देखने को मिलती है, वह धार्मिक समुदायों के बारे में हमारी धारणा है और एक धर्म को दूसरे धर्म से श्रेष्ठ मानने की मान्यताएँ इसमें शामिल हैं। दूसरा, सांप्रदायिक सोच अक्सर अपने धार्मिक समुदाय को राजनीति में अपना प्रभुत्व स्थापित करने की फिराक में रहती है। बहुसंख्यक और अल्पसंख्यक को अपनी राजनीतिक इकाई बनाने की इच्छा बढ़ने लगती है। इसके साथ साथ सांप्रदायिक आधार पर राजनीतिक गोलबंदी भी होने लगती है। इसमें धर्म के पवित्र प्रतीक, धर्म गुरुओं, भावनात्मक अपील और अपने ही लोगों के मन में डर बिठाने जैसे तरीकों का चुनाव करते हैं। अगला, लोगों की भावनाओं की बात की जाती है और इसके साथ साथ कई बार सांप्रदायिकता सबसे भयंकर रूप ले लेती है, जैसे दंगे, नरसंहार, मारकाट आदि। अपने भारत देश की बात कर रहे हैं, जो कि एक लोकतांत्रिक देश है, जहाँ धर्मनिरपेक्ष शासन की बात कही गई है और इसके लिए प्रावधान भी बनाए गए हैं, जैसे मौलिक अधिकारों में अनुच्छेद 25 से 28 तक, और धर्मनिरपेक्ष को एक बहुत ही महत्वपूर्ण भारतीय संविधान का तत्व माना गया है। बच्चों, क्या आप समझते हैं कि धर्मनिरपेक्षता क्या होती है और भारत किस तरह से एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है? भारत राज्य ने किसी भी धर्म को राजकीय धर्म नहीं बनाया है। आप समझते हैं कि राजकीय धर्म क्या होता है? जैसे पाकिस्तान में इस्लाम, इंग्लैंड में ईसाई, श्रीलंका में बौद्ध धर्म है, पर भारत में किसी भी धर्म का कोई भी विशेष दर्जा नहीं है। सारे धर्म एक समान है, किसी के साथ कोई भी भेदभाव नहीं।
दूसरा, संविधान सभी नागरिकों को किसी भी धर्म का पालन करने और उसका प्रचार करने की आज़ादी देता है। तीसरा, संविधान धर्म के आधार पर किए जाने वाले किसी तरह के भेदभाव को अवैधानिक घोषित करता है। चौथा, संविधान धार्मिक समुदायों में समानता सुनिश्चित करने के लिए शासन को धार्मिक मामलों में दखल देने का अधिकार भी देता है, जैसे छुआछूत की इजाज़त ना होना। तो देखा बच्चों कि हम किस तरह से एक धर्मनिरपेक्ष देश हैं, मगर कभी-कभी सांप्रदायिक दंगे, यह सांप्रदायिक विचार हमारे भारत की बुनियाद के लिए एक चुनौती बन जाते हैं। अभी हमने धर्मनिरपेक्ष राज्य की बात की थी, अब हम बात करेंगे जाति और राजनीति की। यह अपने आप में सकारात्मक और नकारात्मक दोनों है। आप सब जानते हैं कि जाति व्यवस्था का एक अतिवादी और स्थायी रूप भी है। हमारे प्राचीन समाज में वर्ण व्यवस्था की बात की गई थी, जो जाति को पदानुक्रम में बांटती है, जैसे ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। इसमें अन्य जातियों के साथ-साथ छुआछूत का व्यवहार भी किया जाता था। यही कारण है कि ज्योतिबा फूले, महात्मा गांधी, डॉक्टर अंबेडकर और पेरियार रामास्वामी नायकर जैसे नेताओं और समाज सुधारकों ने जातिगत भेदभाव से मुक्त समाज की बात कही है। महापुरुषों की कोशिश से आधुनिक भारत में जाति की संरचना और जाति व्यवस्था में भारी बदलाव आया है। साक्षरता और शिक्षा के विकास, पेशा चुनने की स्वतंत्रता, गाँव में जमींदारी व्यवस्था का कमजोर पड़ना, जाति व्यवस्था के पुराने स्वरूप और वर्ण व्यवस्था की मानसिकता में आज हमको बदलाव देखने को मिलता है। शहरी इलाकों में इस बात पर अब ज़्यादा लोग ध्यान नहीं देते। संविधान में भी जातिगत भेदभाव का निषेध किया गया है। बहरहाल आज भारत से जाति प्रथा विदा तो नहीं हुई है, पर इसमें बहुत बदलाव आ गया है। आधुनिक शिक्षा व्यवस्था और संवैधानिक व्यवस्था के अनुसार यह बराबर है। पर बच्चों, आपको मालूम है कि राजनीति में जाति अनेक रूप ले सकती है। जैसे पहला, जब पार्टियाँ चुनाव के लिए उम्मीदवारों का नाम तय करती हैं तो चुनाव क्षेत्र के मतदाताओं की जातियों का हिसाब ध्यान में रखा जाता है ताकि उन्हें चुनाव जीतने के लिए ज़रूरी वोट मिल जाएँ। मतलब चुनाव जीतने के लिए जातियों का ध्यान रखा जाता है।
दूसरा, राजनीतिक पार्टियाँ समर्थन हासिल करने के लिए जातिगत भावनाओं की बात करती हैं। तीसरा, सार्वभौम वयस्क मताधिकार और एक व्यक्ति एक वोट की व्यवस्था ने राजनीतिक दलों को विवश किया है कि राजनीतिक समर्थन पाने वाले और लोगों को गोलबंद करने के लिए जागरूक किया जाए। इन जातियों में नई चेतना जागृत हुई है, पर जरा इन बातों पर भी गौर कीजिए, जिसमें किसी एक भी संसदीय चुनाव में किसी एक जाति के लोगों को बहुमत नहीं देखा गया है। दूसरी बात, कोई भी पार्टी किसी एक जाति के सभी लोगों का वोट हासिल नहीं कर सकती। जब लोग किसी विशेष जाति को किसी एक पार्टी का वोट बैंक कहते हैं तो इसका मतलब यह होता है कि उसे जाति के लोग उस पार्टी को वोट देंगे। क्षेत्र के लोगों का प्रभुत्व माना जाता है तो किसी जाति के मतदान के सामने कभी-कभी उनकी जाति का एक भी उम्मीदवार नहीं होता। हमारे देश में सत्तारूढ़ दल वर्तमान सांसदों और विधायकों को कभी-कभी हार का भी सामना करना पड़ता है। अगर जातियों और समुदायों की राजनीतिक पसंद एक होती तो ऐसा कभी भी नहीं होता। बच्चों, अभी तक हमने इस चीज़ पर गौर किया कि राजनीति में जाति की क्या भूमिका होती है, पर इसका मतलब यह नहीं कि जाति और राजनीति के बीच सिर्फ एक तरफा संबंध होता है। चुनाव में जाति की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण होती है। ये लोग मतदाताओं से संबंध रखते हैं और उनमें कुछ अमीर और गरीब लोग भी होते हैं। अमीर और गरीब लोग अलग-अलग पार्टियों को वोट देते हैं क्योंकि उनकी राय एक दूसरे से भिन्न होती है। जाति राजनीति के अखाड़े में व्यवस्था व समुदायों को साथ लेने की कोशिश की जाती है। तो देखा, धार्मिक विभिन्नताओं और जातिगत व्यवस्था हमारे देश के लिए, हमारी लोकतांत्रिक व्यवस्था के लिए एक अलग पहलू है जिसे संवैधानिक तौर पर समानता की बात कही गई है। चलिए बच्चों, अब एक बार पुनरावृत्ति करते हैं और देखते हैं कि आज हमने क्या-क्या किया। पहले सत्र में हमने लिंग के आधार पर सामाजिक पहलुओं को समझा और आज हमने धर्म के आधार पर और जाति के आधार पर हमारे देश की स्थिति को समझने की कोशिश की।
चलिए देखते हैं कि आपको कितना समझ में आया और यह जानने के लिए हम करेंगे कुछ प्रश्न और उत्तर। प्रश्न पहला, भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है, कथन पर अपने विचार प्रकट कीजिए। दूसरा प्रश्न, गांधी जी के धर्म और सरकार संबंधी विचारों पर रोशनी डालिए। तीसरा प्रश्न, सांप्रदायिकता राजनीति में किस तरह के रूप धारण कर सकती है? चौथा प्रश्न, धर्मनिरपेक्ष किस प्रकार सांप्रदायिकता को रोकने की कोशिश करता है? पांचवा प्रश्न, भारत में जातिगत असमानता और वर्ण व्यवस्था की चर्चा कीजिए। छठा प्रश्न, राजनीति में जाति किस तरह के रूप ले सकती है? सातवां प्रश्न, चुनाव जातियों का खेल है और कुछ और नहीं। इस कथन पर अपने विचार प्रकट कीजिए। आठवां प्रश्न, जाति के अंदर राजनीति पर अपने विचारों का उल्लेख कीजिए। चलिए बच्चों, अब है एक्टिविटी टाइम। कुछ एक्टिविटी या गतिविधियों के माध्यम से इस विषय को हम समझने और इसका आंकलन करने की कोशिश करते हैं। एक्टिविटी नंबर वन, कौमी एकता पर एक स्लोगन लिखिए। एक्टिविटी नंबर दो, आप सोचिए कि आप एक देश के राजनेता हैं और आपको देश की विभिन्नताओं को एक सूत्र में पिरोना है, तो आप इस विचार को किस प्रकार प्रकट करेंगे? एक्टिविटी नंबर तीन, सांप्रदायिक विचार को रोकने के लिए एक सुंदर सा चित्र बनाइए। एक्टिविटी नंबर चार, भारत हमको जान से प्यारा है, सबसे प्यारा गुलिस्तां हमारा है। इस गीत को किसी रचनात्मक माध्यम से स्पष्ट कीजिए। देखा बच्चों आप सबने कि इतनी विभिन्नताएँ होते हुए भी हम सबने एक सूत्र होने की बात को इतना महत्वपूर्ण माना है। हम इन विभिन्नताओं को अपनी ताकत बनाएँगे, ना कि कमजोरी। कोई भी बाहर का देश कभी यह ना सोचे कि हम एक दूसरे से अलग हैं, क्योंकि हम सब भारतवासी हैं, एक लोकतंत्र देश में रहते हैं जहां सबको अधिकार मिले हुए हैं। प्रेम, अपनत्व, भाईचारा, सहानुभूति, करुणा, प्रेम, सहिष्णुता, यश गांधी जी द्वारा सिर्फ मूल्यवान नहीं है, बल्कि हर भारतवासी की अंतःकरण की आवाज़ है। और जाते-जाते इसी पर दो पंक्तियां कहना चाहूंगी।
छोड़ो कल की बातें, कल की बात पुरानी, नए दौर पे लिखेंगे मिलकर नई कहानी। हम हिंदुस्तानी हम हिंदुस्तानी। आज पुरानी जंजीरों को तोड़ चुके हैं, क्या देखें उस मंजिल को जो छोड़ चुके हैं। चाँद के दर पर जा पहुँचा है आज जमाना, नए जगत से हम भी नाता जोड़ चुके हैं। नया खून है, नई उमंगे, अब है नई रवानी, हम हिंदुस्तानी। इसी के साथ धन्यवाद और नमस्कार।